Hello friends, welcome back my YouTube channel Inix Guru.
Point number one, habitual action. देखिए, हैबिचुअल एक्शन मीन्स होती है हमारी आदत। जब हमारी कोई आदत होती है और अक्सर हम उसे करते हैं, चाहे वह हम रोज करें या कभी-कभी या हफ्ते में या महीने में, ऐसी कंडीशन में हम Fill In The Blanks को Present Indefinite Tense के अकॉर्डिंग बनाते हैं, उसके अकॉर्डिंग Fill करते हैं। सबसे पहले हम देखकर ही पहचान सकते हैं कि Fill In The Blanks में क्या आएगा। इसके लिए आपको ये कुछ वर्ड्स याद करने पड़ेंगे, जैसे always, daily, seldom, regularly, often, generally, usually, never, sometime, every day, every week, every month, once a week, twice a week. सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, यदि आपको टेंस नहीं आते हैं तो आपको टेंस सीखना बहुत ज़रूरी है। यदि आप बिना टेंस के इसे बनाने की कोशिश करेंगे तो आपको इसे बनाने में थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। इसके लिए मैंने टेंस की वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां जाकर टेंस सीख सकते हैं और बिना टेंस के इसे बनाएंगे तो आपको ज़रूर प्रॉब्लम आएगी। तो प्लीज़ सबसे पहले आप टेंस लर्न कर लीजिएगा। आइए सेंटेंस स्टार्ट करते हैं। पहला सेंटेंस है हमारा Ram dash go for a walk every day. अब देखिए यहाँ पर एवरी डे आ गया और एवरी डे मीन्स होता है रोज, और जब कोई काम रोज होता है वह Present Indefinite Tense में बनाया जाता है। तो आंसर इसका हो जाएगा Ram goes for a walk every day. Ram singular है और सिंगुलर में एस या ई एस लगाया जाता है और यहाँ पर ओ आया है वर्ब के लास्ट में, तो फिर इसलिए हमने इसमें ई एस लगा दिया। नंबर दो देखते हैं, the postman come here twice daily. Twice daily means होता है दिन में दो बार। तो पोस्टमैन दिन में दो बार यहाँ आता है, तो पोस्टमैन सिंगुलर है इसलिए कम में एस लगा दिया जाएगा। तो आंसर हो जाएगा the postman comes here twice daily.
नंबर तीन, he not take coffee in the evening. In the evening मतलब कि वह कॉफ़ी नहीं लेता है इवनिंग में। रेगुलर की बात हो रही है यहाँ पर भी, सेंस रेगुलर का जा रहा है, इसलिए Present Indefinite Tense में बनेगा। अब यहाँ पर not take की बात आ रही है तो not singular में डज not का यूज करते हैं और प्लूरल में do not का। तो यहाँ ही सिंगुलर है इसलिए डज not का यूज करेंगे। तो आंसर हो जाएगा he does not take coffee in the evening. Number four देखते हैं, I generally. अब देखिए रूल के अकॉर्डिंग यहाँ पर जनरली फिर हमें मिल चुका है और नेगेटिव सेंटेंस भी है, not wear white dress. तो अब आई हमारा प्लूरल है और प्लूरल में हम do not का यूज करते हैं। तो I generally do not wear white dress. Number five, अब देखिए नंबर फाइव में लास्ट में क्वेश्चन मार्क दिया हुआ है, तो इसी से हमें पता चल जाएगा कि इसमें क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है और सब्जेक्ट हमारा प्लूरल है, तो इसलिए इसमें डू का यूज कर देंगे, क्योंकि लास्ट में हमारा एवरी मंथ है और रूल के अकॉर्डिंग एवरी मंथ में हमें Present Indefinite Tense में बनाना है, इसलिए हम आंसर बनाएंगे do you go to Delhi every month. क्या आप हर महीने दिल्ली जाते हो? नंबर सिक्स देख लेते हैं, why you come late every day. अब यहाँ पर भी लास्ट में एवरी डे मिल रहा है और एवरी डे हमारा Present Indefinite Tense में Fill करेंगे। तो यहाँ पर जो आंसर होगा वह हो जाएगा why you come late every day, क्योंकि यू हमारा प्लूरल है और प्लूरल में हम एस ई आई एस कभी भी नहीं लगाते। और मैंने आपको पहले भी बताया था कि आप यह बनाने से पहले टेंस को अच्छी तरीके से पढ़ लें।
आइए रूल नंबर टू की बात करते हैं। रूल नंबर टू है permanent truth. Permanent truth mean स्थायी सत्य। स्थायी सत्य वह होता है जो या तो बनाया गया हो या अपने आप बन गया हो, चाहे वह स्थान हो या फिर कोई वस्तु या अन्य कुछ भी। आइए एग्जाम्पल से समझाता हूँ। जैसे पहला क्वेश्चन है यहाँ पर, Agra stand at the bank of the Yamuna. Bank of the Yamuna means होता है यमुना का किनारा, बैंक मीन्स होता है किनारा। तो अब यहाँ पर देखिए स्टैंड, स्टैंड में लास्ट में डी आ रहा है इसलिए हम इसमें एस लगा देंगे। तो Agra stands at the bank of the Yamuna. Point number two देख लेते हैं। This road lead to hospital. यह रोड हॉस्पिटल जाता है या हॉस्पिटल की ओर जाता है, कैसे भी आप बता सकते हैं उसको। तो यहाँ पर भी लीड में डी आ रहा है लास्ट में, तो डी में हम एस लगा देंगे, तो आंसर हो जाएगा this road leads to the hospital. Point number three, the soldiers serve the country. सैनिक देश की सेवा करते हैं। अब यहाँ पर देखिए सोल्डर्स में लास्ट में एस आ रहा है, it means यह प्लूरल हो जाएगा और प्लूरल में हम लोग एस या ई एस नहीं लगाते, तो इसका आंसर हो जाएगा the soldiers serve the country. इसमें एस या ई एस नहीं लगेगा। प्लूरल में मैंने आपको पहले ही बताया है टेंस में कि प्लूरल में एस या ई एस कभी भी नहीं लगाते हैं। बात करते हैं पॉइंट नंबर थ्री की। पॉइंट नंबर थ्री है general truth. General truth means होता है सदा सत्य। जो भी घटना हमारी हमेशा हमेशा ट्रुथ रहेगी, सत्य रहेगी, वह हमारा Present Indefinite Tense में Fill In The Blanks भरा जाएगा। आइए एग्जाम्पल से बताता हूँ। फर्स्ट नंबर है the sun rise in the east. Rise means होता है निकलना और ईस्ट मीन्स होता है पूरब। तो सन सूरज पूरब से निकलता है। अब देखिए, सन हमेशा पूरब से ही निकलता है और पश्चिम में छुप जाता है, तो वह भी सत्य घटना है। तो यहाँ पर जो राइस है उसमें एस लगाकर हम सेंटेंस को राइट कर देंगे, तो इसका आंसर हो जाएगा the sun rises in the east. Point number two देख लेते हैं। The earth move round the sun. जो पृथ्वी है वह मूव मतलब मीन्स घूमती है राउंड राउंड चारों ओर द सन, मतलब जो पृथ्वी है वो सूरज के चारों ओर घूमती है, तो ये भी सत्य है, सत्य घटना है बिल्कुल। तो इसमें मूव में एस लगा दिया जाएगा, the earth moves round the sun. इसी तरह आइए नंबर थ्री सेंटेंस देखते हैं। नंबर थ्री है trees give us shade. Shade means होता है छाया, तो पेड़ हमें छाया देते हैं, तो ये भी जनरल ट्रूथ है, सदा सत्य है। जब हम पेड़ों के नीचे बैठते हैं तो वह हमें छाया प्रदान करते हैं। तो इसमें जो ट्रीज है लिखा हुआ है यह प्लूरल है और प्लूरल में एस या ई एस नहीं लगाते, तो इसका सेंटेंस बन जाएगा trees give us shade. Give को गिव ही रहने देंगे, एस या ई एस नहीं लगाएंगे। पॉइंट नंबर फोर, सब एडवर्ब क्लोज को व्यक्त करने के लिए, जबकि प्रिंसिपल क्लोज में फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस दिया हो। अब इसका एक छोटा सा तरीका और है कि हम Present Indefinite Tense को पहचाने कैसे। जिन वाक्यों में is am are, was were, has have had या सेकंड फॉर्म, थर्ड फॉर्म, इसके अकॉर्डिंग भी जो भी टेंस में आता है, अगर वह आप पहचान जाते हैं तो भी आप उस टेंस को Fill आसानी से कर सकते हैं। और यदि आप यह नहीं पहचान पाते तो उसके लिए आपको ये सारे रूल लर्न करने पड़ेंगे। और सबसे इम्पोर्टेंट थिंग्स, टेंस आपको आने ही चाहिए। आइए एग्जाम्पल से बताता हूँ। Number one, if she work hard.
अगर वह कठिन परिश्रम करती है, she will pass, वह पास हो जाएगी। अब देखिए, she will pass ये फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस है और रूल में हमारा यही दिया हुआ है कि प्रिंसिपल क्लोजेस में फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस आए तो हम पहले वाले को Present Indefinite Tense के अकॉर्डिंग Fill करेंगे। तो इसका आंसर होगा if she works hard she will pass. Next number दो, when he come I shall leave this seat for him. अब देखिए इसमें भी सेम प्रोसेस है, पीछे वाला टेंस हमारा फ्यूचर इंडेफिनिट है तो हम पहले वाले को Present Indefinite के अकॉर्डिंग Fill करेंगे। तो इसका आंसर हो जाएगा when he comes. I hope आपको यह सब समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं इस वीडियो के सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट की, जिससे यह वीडियो के Fill In The Blanks fill किए गए हैं। सिंगुलर मीन्स होता है एक वचन। एक वचन हमारे होते हैं he, she, it, this, any name. इसमें हम एस या ई एस लगाते हैं। अब ई एस लगाते कहाँ पर हैं यह देखते हैं। एस, एच, ओ, एक्स और जेड। जब वर्ब के लास्ट में इन वर्ड्स में से कोई भी वर्ड आएगा तो उसमें ई एस लगाया जाएगा और बाकी सबके साथ हम एस लगाते हैं। प्लूरल मीन्स बहुवचन, आई, वी, यू, दे, ये हमारे प्लूरल होते हैं और प्लूरल में हम एस या ई एस कभी भी नहीं लगाते हैं। नोट, यदि वाई से पूर्व वॉवल्स ना दे रखा हो तो वाई को हटाकर आई ई एस लगाते हैं। एग्जाम्पल देता हूं, क्राई, तो वाई हटाकर आई ई एस लगाया, क्राइस। नेक्स्ट है कैरी, कैरी में वाई हटाकर आई ई एस लगाया है।